एक लंबे इंतजार के बाद 13.0.8 का एक लेटेस्ट अपडेट यहाँ पे रोल आउट होना शुरू हो चुका है Mi 11x device के लिए, जिसका साइज ओनली ऑन 98 MB का मिलता है। और ये भाई यहाँ पे पार्सली सभी को मिल रहा है, क्योंकि बहुत सारे ऐसे नॉर्मल यूजर्स हैं उनको भी अब ये अपडेट मिल चुका है। और मैं भी एक नॉर्मल यूजर्स ही हूँ और मुझे भी यहाँ पे जो Changelog शो हो रहा है अपडेट करने के बाद, बट हालांकि मैंने यहाँ पे फोर्सफुली जो इसे इंस्टॉल कर रखा है। लेकिन इस अपडेट में क्या नया चेंज देखने को मिलता है और जो पिछले अपडेट में प्रॉब्लम था बैटरी ड्रॉप का 13.0.7 का, जिसकी वजह से लोग परेशान थे, वो यहाँ पे सॉल्व हुआ या नहीं, वो सब कुछ मैं आने वाले टाइम में आपको बताऊंगा। लेकिन आज ही ये अपडेट रोल आउट हुआ है, तो आज का ये फर्स्ट अपडेट होने वाला है इस अपडेट से रिलेटेड। तो मैं आपको यहाँ पे क्या Features ऐड हुआ है और फर्स्ट टाइम अपडेट के बाद क्या परफॉर्मेंस टेस्ट रिजल्ट मिलता है वो शेयर करूँगा। इसके बाद जो नेक्स्ट वीडियो होगा उसमें मैं आपको बैटरी की कंप्लीट जानकारी दे दूंगा और फाइनल रिव्यू का आप वेट कर लेना अपडेट करने से पहले, क्योंकि आपको पता ही है भाई Xiaomi के फ़ोन के अंदर जब भी अपडेट आता है तो डर लगता है अपडेट करने से कि भाई कहीं नुकसान ना हो जाए। तो इसलिए भाई वेट करो फाइनल रिव्यू का, और आपने अपडेट नहीं किया है तो अभी मत करना। और मेरे सेकेंड channel को भी Subscribe कर लेना अगर आपको रोम रिव्यू ज़्यादा पसंद आता है तो। अगर इस अपडेट की बात करें कि इसमें क्या नया ऐड किया गया है, तो एक लाइन में कहूँगा भाई कुछ भी नहीं नया ऐड किया गया है, क्योंकि यहाँ पे बस छोटे मोटे चेंज आपको देखने को मिलते हैं, बट बिग चेंज दिखाई नहीं देता। लेकिन बैटरी का तो भाई टेस्टिंग के बाद ही पता चल पाएगा, जो कि अभी मैं आपको बता नहीं पाऊंगा। अभी अपडेट आया है तो यहाँ पे आपको दिखाई देता है एट मंथ का सिक्योरिटी पैच, जो कि भाई अब कह सकते हैं कि ये थोड़ा पुराना हो गया, नया वाला मिलना चाहिए था। लेकिन हाँ, अभी फ़िलहाल के लिए ये हमारे डिवाइस के लिए लेटेस्ट वाला होने वाला है। साथ ही साथ यहाँ पे अगर अदर चेंज की बात करें, Changelog की बात करें, तो यहाँ पे Changelog में वही दो तीन लाइनें ही आपको लिखी हुई मिल जाती है, जिसमें सिस्टम परफॉर्मेंस वगैरह और सिक्योरिटी वगैरह है जो ऐड किए गए हैं। इसके बाद मैंने यहाँ पे बहुत कुछ फाइंड आउट करने की कोशिश किया है, बट कुछ भी नया मुझे देखने को नहीं मिला, क्योंकि डार्क मोड का जो प्रॉब्लम है वो पहले ही जो हमारा फिक्स हो चुका था। साथ ही साथ यहाँ पे हमें जो देखने को मिल चुका था, यहाँ पे डिफ़ॉल्ट लॉन्चर के साथ स्पीड कंट्रोल करने का ऑप्शन और नया कंट्रोल सेंटर भी हमें पहले ही मिल चुका था। लेकिन यहाँ पे एक चीज़ मैंने यहाँ पे ज़रूर नोटिस किया है इस अपडेट के बाद, जो कि पहले मुझे कभी दिखाई नहीं दिया था, वो एक्स्ट्रा यहाँ पे शॉर्टकट। जैसे कि यहाँ पे आपको स्टोरेज का शॉर्टकट देखने को मिलता है, जो कि फाइल्स बाय गूगल की वजह से आया है, और ये पहले मुझे नज़र नहीं आता था, बट इस अपडेट में देखने को मिला है। उसके बाद मी रिमोट का यहाँ पे शॉर्टकट आपको देखने को मिल जाता है, जो कि मैंने पहले भी नोटिस नहीं किया था। अनदर यहाँ पे परफॉर्मेंस बूस्ट का ऑप्शन मिल जाता है, जो कि मैं भी आपको पहले दिखाई दिया होगा। उसके बाद यहाँ पे आपको जो स्कैन एंड पे का भी ऑप्शन देखने को मिल जाता है, जो कि लिंक करने के बाद आप यूज में ला सकते हो। और यहाँ पे आपको फोकस मोड का भी शॉर्टकट देखने को मिलता है, जो कि हमारा डिजिटल वेलबिंग का है। और अनदर यहाँ पे आपका बेड टाइम देखने को मिल जाता है। तो ये कुछ नए शॉर्टकट मुझे कंट्रोल सेंटर में नज़र आए हैं, जो कि यहाँ पे एडिट करने के बाद आपको यहाँ पे दिखाई देते हैं। बट ये चीज़ मैंने पहले कभी नोटिस नहीं किया था, तो आप बताना है कि ये चीज़ आपको पहले भी देखने को मिला या फिर इसी अपडेट में आपको जो नज़र आया है, क्यों भाई काफ़ी इंटरेस्टिंग चीज़ें हैं ये, जो कि मैं आपको यहाँ पे दिखा रहा हूँ और मुझे ये पसंद आया और आपके साथ काम भी आ सकता है। लेकिन जैसा कि आपको पता है कि यहाँ पे Mi 11x के कैमरे के डॉक्यूमेंट्स के अंदर एक वाटरमार्क का Features ऐड किया गया था, जो कि पिछले अपडेट में हटाया गया था।
स्टिल अभी भी यहाँ पे ये चीज़ हमें जो दिखाई नहीं देती है, ये मुझे स्टिल कमी लगी है। साथ ही साथ यहाँ पे विजेट्स का होम स्क्रीन पे अभी तक सपोर्ट नहीं दिया गया है और यहाँ पे आपको जो लॉन्चर मिलता है वही वाला है, ये वाला अभी तक आया नहीं है क्योंकि वो आपके MIUI 14 या 13.1 के साथ ही देखने को मिलने वाला है। बाकी यहाँ पे एक चीज़ और नोटिस करोगे कि जो हमारा विजेट्स है ये थोड़ा सा पहले से थोड़ा स्मूथ हो चुका है, काफ़ी फास्टर यहाँ पे लोड लेता है। जैसे कि आप देख पाओगे कितनी तेज़ी से ये जो लोड ले रहा है और स्क्रॉल हो जा रहा है, जो कि ये मुझे थोड़ा सा चेंज देखने को मिला है पहले वाले अपडेट के कंपेरिजन में, जो कि मुझे अच्छा लगा। आपका क्या है ओपिनियन इसके बारे में आप कमेंट जरूर करना। इसके बाद ज़्यादा चेंज नहीं है तो डायरेक्ट हम स्विच करते हैं इसके परफॉर्मेंस टेस्ट रिजल्ट के ऊपर कि क्या चीज़ें हमें कैसे नज़र आती है। ठीक है, तो सबसे पहला ये है हमारा गीकबेंच का रिजल्ट, जिसमें मल्टी मुझे थोड़ा सा बेटर लगा है, पिछले वाले में थोड़ा डाउन था, बट साइड बाय साइड तो कंपेयर मैं आपको फाइनल रिव्यू में ही दे पाऊंगा, बट हाँ ये काफ़ी अच्छा है। अनटू भी यहाँ पे मुझे काफ़ी बेहतरीन लगा है, जिसमें हीटिंग वॉल्यूम 2.7 गया है और बैटरी ड्रॉप नॉर्मल यहाँ पे 4% है। तो इस बार यहाँ पे हीटिंग काफ़ी ज़्यादा कंट्रोल किया गया है, क्योंकि 13.0.7 में लोग कंप्लेन कर रहे थे कि भाई फ़ोन हीट कर रहा है और बैटरी बैकअप बहुत ज़्यादा बेकार भी हो चुका है, तो शायद मुझे लगता है कि ये इंप्रूव हो जाएगा, बट टेस्ट के बाद मैं फाइनल बता पाऊँगा। अनदर सीपीयू टोटल मैंने चेक किया नॉर्मल तरीके से विदाउट गेम टर्बो का, तो भाई बिल्कुल ही घटिया रिजल्ट आया था, बहुत टोटल था, लेकिन स्क्रीनशॉट लेते समय भाई गलती से स्टार्ट पे क्लिक हो गया और ग्राफ चला गया, तो वो मैं आपको फिर से बाद में दिखा दूंगा। लेकिन मैंने यहाँ पे डायरेक्टली गेम टर्बो में फिर से दोबारा ऐड किया और चेक किया, तो यहाँ पे आप देखोगे कि 94 का रिजल्ट आता है, जहाँ पे मैक्स, एवरेज और मिनिमम देख पाओगे, जो कि मुझे लगता है कि थोड़ा सा और इम्प्रूव होने की ज़रूरत है। ये तो अच्छा है, ख़राब नहीं है, बट थोड़ा और ऊपर जा सकता था, बूस्ट हो सकता था। तो देखते हैं कि फाइनल लॉन्ग यूजेज के बाद इसमें कोई और इम्प्रूवमेंट आता है या फिर स्टिल सेम देखने को मिलता है, तो इसलिए फाइनल का वेट कर लेना। और यहाँ पे जो आप लॉक स्क्रीन पे जब भी वॉलपेपर सेट करते हो तो हमारा जो वॉलपेपर कैरोसेल है इसका जो प्रीव्यू नजर आता है ना, इसमें मुझे हल्का सा बदलाव देखने को मिला है, जो कि मैंने यहाँ पे स्क्रीनशॉट ले रखा है। तो आप बताना कि क्या इसी तरीके से नजर आता था, चेंजिंग आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है, जैसे कि फॉन्ट यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा बोल्ड है और लुक में थोड़ा ज़्यादा फिनिशिंग मुझे देखने को मिल रहा है, जो कि पहले इतना ज़्यादा नहीं देखने को मिलता था। अनदर मैंने यहाँ पे कैमरा वगैरह चेक किया है तो सारे कैमरे काम कर रहे हैं, कोई दिक्कत नहीं आया। बट हाँ, कैमरे का पिक्चर क्वालिटी वगैरह अभी तक मुझे सिमिलर लगा है, बट थोड़ा टेस्ट कर लूँगा उसके बाद फिर बताऊँगा कि हाँ थोड़ा सा इंप्रूव हुआ है या फिर नहीं हुआ। स्टूडियो लाइटिंग वगैरह भी है जो हमारा काम कर रही है। और यहाँ पे आप देखोगे जो प्रोटेक्ट करने का है, शेयरिंग के टाइम में ऑप्शन आता है, इसके भी टेक्स्ट मुझे थोड़ा से बोल्ड लगे हैं, तो मुझे लगता है कि यहाँ पे टेक्स्ट के ऊपर थोड़ा सा मॉडिफिकेशन किया गया है, अलग अलग जगह पे ऑप्शंस पे आपको बोल्ड बोल्ड चीज़ें जो देखने को मिल जाती है। जैसे कि अगर मैं यहाँ पे इसे स्वाइप अप कर देता हूँ तो उस समय ये ऑप्शन आता है फर्स्ट टाइम पे, जो कि अभी आपको अब देखने को नहीं मिल रहा। लेकिन यहाँ पे अगर मैं टैप करूंगा, जो कि अब आपको यहाँ पे फेड आउट देखने को मिल रहा होगा, लेकिन फर्स्ट टाइम जो ऑप्शन आता है वो पूरा का पूरा है जो क्लिकेबल रहता है और यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा मुझे जो बोल्ड देखने को मिला है। इसके बारे में क्या है ओपिनियन आप कमेंट करके जरूर बताना। और यहाँ पे अगर डिफॉल्ट सिक्योरिटी ऐप के वर्जन की बात करें तो वह हमारा 6.2.3। अभी तक इसको लेटेस्ट वाला 7.0.2 या 7.0.1 का अपडेट देखने को नहीं मिला है, जो कि मैंने दो दिन पहले आपको जो वीडियो बना के प्रोवाइड कर दिया था। तो बस यही छोटा सा एक मामूली सा अपडेट था।
बट देखना ये है कि ये बैटरी पे कितना ज़्यादा इफेक्ट डाल पाता है। और सेकंड चैनल को सब्सक्राइब कर लेना अगर आपको कस्टम रोम के वीडियो पसंद आते हैं तो, क्योंकि मैं वहाँ पे भी रिव्यू लेके आने शुरू कर चुका हूँ हमारे Mi 11x डिवाइस के लिए। तो बस इतना ही था, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Tata bye bye.